अयोध्या से अनुभव जी आ, उन्होंने एससी वर्ग का उम्मीदवार उतारा है सामान्य सीट से। और मेरी जानकारी ये कहती है, गलत भी हो सकता हूं रोहित बाबू, लेकिन मेरी सूचना समझ ये कहती है कि बीएसपी वहां गुड्डू जमाली फार्मूला लागू करेगी अयोध्या में। गुड्डू जमाली भी व्यक्ति का नाम नहीं है उत्तर प्रदेश में, वो फॉर्मूले का नाम है। मैं नाम नहीं रिवील करूंगा। एक वहां गुड्डू जमाली है, लड़ेगा चुनाव बीएसपी से। और अयोध्या चूंकि बहुत हाई प्रोफाइल सीट हो गई है अब, है
तो वहां उनकी उनकी सीटें भाजपा कार्यालय से होंगी क्या? उनकी सीटें भाजपा कार्यालय से तय होंगी?
नहीं बहन जी खुद तय करेंगे। अच्छा, आप अपनी मानने को तैयार नहीं कि कोई दूसरा कर रहा है, वो बहन जी कह रहे हैं। गजब बात है भाई, वो छोटी पार्टी है, वो चार बार मुख्यमंत्री रही है।
नहीं, गुड्डू जमाली फॉर्मूला आपने कहा ना, गुड्डू जमाली फॉर्मूला में वही भाजपा कार्यालय तय हुई थी।
और रोहित बाबू ठीक है, मायावती जी का मैं सम्मान करता हूं, वो चार बार मुख्यमंत्री रही हैं देश के सबसे बड़े सूबे की, उनका एक कद है, इसलिए ये तो मैं नहीं कह सकता कहां से होंगी, लेकिन Guddu Jamali of politics, type of politics भी उत्तर प्रदेश का सच है। और सारा पीडीए, एनडीए, ये अलायंस, वो अलायंस, ये मीटिंग, वो मीटिंग, ये मुद्दा, वो मुद्दा, सब एक तराजू, एक पड़ले में, और एक पड़ले में गुड्डू जमाली फार्मूला। क्या हल्का नहीं है गुड्डू जमाली फार्मूला। akhilesh yadav से तो ज्यादा, खैर उनको भी फर्क पड़ता है उससे बहुत ज्यादा, लेकिन जयंत के लिए तो और मुश्किल है पश्चिम में। वो एक हाजी खड़ा कर देंगी, झेलो, मालपानी से भी मजबूत। और मुस्लिम और दलित जो वोट मिल जाए वो आपके लिए नुकसान भर करने भर के लिए पर्याप्त है। ये एक विषय है। खैर, मुझे ऐसा लगता है कांग्रेस उत्तर प्रदेश में वस्तु स्थिति को समझकर नहीं चलेगी। और एक धारणा और भी है, मैं उसको भी यहां बोल दूं कपिश बाबू, कांग्रेस के एक बड़े नेता से मेरी चर्चा हो रही थी, उन्होंने कहा कि क्या होगा अग्निहोत्री जी, मान लो नहीं होगा अलायंस तो नहीं होगा, अलग अलग लड़ लेंगे। अगर सरकार बनाने की कोई स्थिति आई अगर, तो akhilesh yadav हमारे अलावा कहां जाएंगे? एक, और नहीं आई तो हम akhilesh yadav का करेंगे क्या? समझिए बात को, क्या बोलो सियापत रामचंद्र की जय। ये धारणा भी है, राजनीति बड़ी निष्ठुर होती है मित्र, इसलिए गलत फहमी मत रहिए, सद्भाव सकारात्मक ये सब बोलने की बातें होती हैं। अंदर इतना कपट होता है तो मीटिंग में आदमी आता बैठता है और ऊपर से कहता है हाँ, नमस्कार जी नमस्कार, हाँ, वाह वाह वाह, क्या अरे भैया विंध्याचल में जब तब तक तो लोग कराते हैं कामाख्या में कि निपट निपट जाए। ये सकारात्मक सद्भाव, ठीक। मेरा ऐसा मानना है कांग्रेस को फिर भी जिस कारण से उत्तर प्रदेश में समस्या आ रही है, उसी कारण से बंगाल में समस्या आ रही है। यह मनोवैज्ञानिक लड़ाई है। सच्ची बात है, आप ममता बनर्जी से या akhilesh yadav से ये कैसे उम्मीद कर सकते हो कि आप अपने सौ साल का इतिहास की किताब उनको दिखाकर उनसे कहो कि आप हमारे पीछे चलो? नहीं ना। उन लोगों ने बहुत मेहनत करके अपने अपने सूबे में अपनी पार्टी खड़ी की है, अपनी लीडरशिप स्टेब्लिश की है। आज मैंने सुना कांग्रेस के प्रभारी को, उनका सारा जोर इस बात पर है कि हम बड़ी पार्टी है, राष्ट्रीय पार्टी है। वो करे, हो सकता है आज हमारे पार्टी में थोड़ी कमजोरी आ गई हो, लेकिन हम लोग फिर जैसे विटामिन विटामिन लेके फिर मजबूत हो जाएंगे। लेकिन उत्तर प्रदेश का राजनीतिक परिदृश्य, उसमें samajwadi party को अभी दो साल बाद, ढाई साल बाद विधानसभा भी लड़ना है भाई, और samajwadi party के लिए लोकसभा से कई गुना ज्यादा महत्वपूर्ण विधानसभा चुनाव होगा। आज वो अगर कांग्रेस की लीडरशिप एक्सेप्ट कर लेंगे तो akhilesh yadav 27 में कैसे लड़ेंगे विधानसभा के चुनाव? यह भी एक बुनियादी सवाल है। और मुझे ऐसा लगता है कि 11, इसको 9 और 2 मान लीजिए, दो जो गांधी पट्टी की सीटें हैं रायबरेली अमेठी, या बहुत अच्छा मान लीजिए नकवी साहब, तो ये हो सकता है 11 प्लस 2, 11 नई सीटें और 2 रायबरेली अमेठी, तो 13 हो जाएं। मेरे ख्याल से akhilesh yadav के पास से यही फॉर्मूला आता दिखता है। या तो 11 ही रहेगा ये जो है, या इसमें बहुत जोड़ घटाना हो जाए तो 11 प्लस 2, और एक लॉजिक हो जाए कि भाई नेताजी के समय से एक व्यवस्था थी कि जहां से गांधी परिवार लड़ेगा वहां हम नहीं लड़ाएंगे, तो रायबरेली अमेठी छोड़ दी। अब ये कांग्रेस को तय करना है कि वो इस समीकरण में खुद को फिट कर पाती है कि नहीं। और अगर उसको लगता है कि नहीं वो बड़ी पार्टी है तो उसको भी आजादी है भाई, चुनाव लड़ने में तो किसी को कोई रोक है नहीं। लेकिन 2009 का अर्थमेटिक 2024 में चले, इसकी संभावना नहीं लगती मुझे ना।
आपको आना तो विधान चौदह, सत्रह, उन्नीस, बाईस इन्हीं में पड़ेगा। 2009 में बात नहीं जाती। और एक आखिरी बात मैं कहूँगा कि akhilesh yadav ने जिसको मैंने आरंभ में कहा था, इस इस सूची में इस बात का ख्याल रखा है कि जो लोग उनकी पार्टी या उनकी लीडरशिप को चैलेंज करके गए हैं, वो बाया गठबंधन बाईपास रूट से भी चुनाव नहीं लड़े। ये उन्होंने इंश्योर किया है इन नामों में, देख लीजिएगा गौर से। जहाँ वो एमसील लगा सकते थे उन्होंने लगा दी, और जहाँ खुद नहीं लगाना चाहते थे एमसील, जयंत चौधरी से लगवा दी, बोले ये सीट तुम ले लो, लेकिन यहाँ एमसील लगा दो, रिसाव रोको पानी का। ये उनका नया तेवर है akhilesh yadav का, नया कलेवर है। अब निभाना तो इसी के साथ पड़ेगा, क्योंकि विपक्ष के पास जो कुछ है जमा जथा, उसका बड़ा हिस्सा akhilesh yadav के पास है। धन्यवाद।